अन्मंगा उत्तम कहा, मध्यम मांगी जो ले, कहें कबीर निकृष्ट सो पर धरना दे। अन्मंगा उत्तम कहा, मध्यम मांगी जो ले, कहे कबीर निकृष्ट सो पर धरना दे। विचित्र है आदमी का मन और विचित्र है उसकी गणना। जो उसने दुनिया से ले रखा होता है उसका उसे पता ही नहीं होता, उसका उसने कोई हिसाब ही नहीं रखा होता। और जो कुछ दुनिया से लिया ही नहीं जा सकता, जो कुछ कहीं बाहर से आ ही नहीं सकता, उसे वो सदा पाने की कोशिश में गणनाएं करता रहता है। कबीर कुछ लेने देने की बात कर रहे हैं। कबीर कह रहे हैं, अनमंगा उत्तम कहा, मध्यम मांगी जो ले, कहे कबीर निकृष्ट सो पर धरना दे। कुछ मांगने, कुछ लेने की बात कर रहे हैं। और जब तक हमें ये एहसास ना हो कि क्या है जो हम लेते रहते हैं, तब तक हमेशा हम इसका जो अर्थ करेंगे वो भ्रांतिपूर्ण ही होगा।
आपसे यदि कभी कोई आके कहे कि आपने किसी का कुछ लिया है, तो आप याद करने की कोशिश करोगे कि आपने क्या लिया है। आप जेबें टटोलोगे, आप स्मृति पे जोर दोगे, आपको लगेगा कि रुपया पैसा लिया होगा, कोई चीज़ वस्तु ली होगी, कुछ उधार लिया होगा। और यदि इनमें से आपको कुछ भी याद नहीं आता तो आप तुरंत कह दोगे कि हमने किसी का कुछ नहीं लिया। लेने की हमारी परिभाषा यही है। अगर हमें किसी से कोई स्थूल वस्तु मिली है तब तो हम मानते हैं कि हमने उससे कुछ लिया है, कि हमारे ऊपर उसका कुछ उधार चढ़ा है। और अगर कुछ स्थूल हमें नज़र नहीं आता तो हम मानेंगे ही नहीं कि उसका कुछ हमारे पास आ गया है। और चूंकि हमारी नज़रें स्थूल हैं, इसीलिए kabir ke dohe का भी हम अपनी नज़रों के अनुरूप स्थूल अर्थ ही कर लेते हैं। तो जब हमसे कबीर कहते हैं कि जो ना मांगे वो उत्तम है और मध्यम वो जो ले ले, और सबसे बुरा वो जो ले करके लिए हुए पर बैठ ही जाए। दोहे का शाब्दिक अर्थ यही है कि जो ना मांगे अनमंगा वो उत्तम, अब मध्यम वो जो ले ले, और अति निकृष्ट वो जो ले भी ले और लिए हुए पर बैठ जाए, वापस न लौटाए। जब कबीर के ऐसे वचन हमारे सामने आते हैं तुम अपने स्थूल मन के अनुसार उनका एक स्थूल अर्थ कर लेते हैं कि किसी से कोई चीज़ वस्तु मत ले लो, क्योंकि हमें लगता है कि यही तो लेने देने की चीज़ होती है। किसी का सामान ले लिया या किसी से रुपए पैसे ले लिए। नहीं, कबीर की उत्सुकता आप के मत से कहीं ज़्यादा गहरी है। कबीर चीज़ें लेने देने की बात नहीं कर रहे हैं।
क्या है जिसको लेकर के कबीर कह रहे हैं कि अन्मंगा उत्तम कहा? कौन है वो जो किसी से कुछ मांगता नहीं, कुछ लेता नहीं, और कौन सी वो चीज़ है जो हम ले लेते हैं और उस पर चढ़कर बैठ जाते हैं? कहे कबीर निकृष्ट सो पर धरना दे। कौन सी ये निकृष्टता है जिससे कबीर हमें बचाना चाहते हैं? ध्यान से समझना होगा। आप हाथ से लेते हैं कोई वस्तु तो आपको यही लगता है कि जो चीज़ ली गई है वो वस्तु है। आपने कभी गौर ही नहीं किया कि हाथ क्या है, और आपने कभी गौर ही नहीं किया कि उस हाथ को संचालित करने वाला मन क्या है। आप किसी से सौ रुपए का एक नोट ले रहे हैं अपना हाथ बढ़ा करके। सामान्यतया आपको यही लगेगा कि ली जाने वाली चीज सौ रुपए का नोट है, और यही आप इस दोहे का भी अर्थ कर लेंगे कि कबीर सौ रुपए का नोट लेने से मना कर रहे हैं। मैं आपसे कह रहा हूं, कबीर का उस सौ के नोट से कोई ज्यादा वास्ता नहीं है। कबीर कुछ और कह रहे हैं। ये हाथ कहां से आया जो नोट लेने के लिए बढ़ रहा है, और उस हाथ को संचालित करने वाला मन कहां से आया जिसने हाथ को आगे बढ़ने की प्रेरणा दी? ये प्रेरणा कहां से आई? वो नोट आपका नहीं है और आप लिए ले रहे हैं, ये बात तो दिख जाती है आसानी से, पर ये आपको आसानी से दिखता नहीं है कि वो हाथ भी आपका नहीं है और उस हाथ के पीछे का मन भी आपका नहीं है। और आप भूल जाते हैं कि जब तक आप ये नहीं देखेंगे कि ना हाथ आपका है ना हाथ के पीछे का मन आपका है, तब तक वो हाथ बार-बार दुनिया से कुछ लेने के लिए उठता ही रहेगा। कितनी बार मांगे हुए को छोड़ोगे? मूल वस्तु जो मांगी हुई है तुम्हारी नहीं है, उधार की है, बाहरी है, उसको तो पकड़े हुए हो। जब तक उस मूल वस्तु को पकड़े हुए हो और कुछ छोड़ कैसे पाओगे? करोड़ों का उधार तो तुमने पहले ही अपने सर पे चढ़ा रखा है, अब सौ दो सौ रुपए छोड़ भी दो तो फर्क क्या पड़ता है?
क्या है जो हमारा नहीं है पर जिसको हम अपना माने बैठे हैं? कबीर का इशारा हमारे मन की ओर और शरीर की ओर है। बड़ी आसानी से हम कह देते हैं, मेरे विचार, मेरे ख्याल, मुझे ऐसा लगता है, मुझे ऐसा अनुभव हुआ, मेरी धारणाएँ और मेरी मान्यताएँ, और यही विचार, ख्याल, धारणाएँ, मान्यताएँ, अनुभव, इन्हीं का नाम मन है। क्या वास्तव में ये हमारे हैं? आपके मन में जो भी गतिविधि चलती रहती है, क्या वो आपकी है? आप जो कुछ सोच रहे हैं उस सोचने में हमेशा दो मौजूद होते हैं, एक सोचा जाने वाला विषय और दूसरा उस विषय को सोचने वाला जो करता है वो। क्या ये दोनों ही बाहरी नहीं हैं? यदि आपको परिस्थितियाँ वो न मिली होती जो मिली, तो क्या आप वही सब कुछ सोच रहे होते और वैसे ही आपके धारणाएँ और विश्वास होते जैसे हैं? आपके मन में क्या ऐसा कुछ भी है जो रहता भले ही परिस्थितियाँ कुछ भी होती? क्या आपको ऐसा कुछ भी पता है जो पता होता भले ही बाहर से उसका ज्ञान ना आता? आपका समूचा ज्ञान, आपकी समूची जगत दृष्टि उधार की है। हमारे पास कुछ भी तो हमारा नहीं। मन में उठती एक एक लहर बाहरी है, जो है सब मात्र प्रभावों का नतीजा है।
लेकिन दावा हमारा यही रहता है कि मुझे ऐसा लगता है, और इससे ज्यादा हास्यास्पद बात कोई नहीं होती। कभी मैं किसी से कुछ कहता हूं और लोगों को दिक्कत हो जाती है कि आप कहे जा रहे हैं, जरा हमारी बात भी तो सुन लीजिए। मैं उनसे हाथ जोड़ के कहता हूं कि मैं कब से प्रतीक्षा कर रहा हूं कि तुम्हारी बात सुन सकूं। वो बोलते हैं तो फिर सुनिए। मैं कहता हूं बिल्कुल भी नहीं सुनूंगा। मैं कब से प्रतीक्षा कर रहा हूं कि मैं तुम्हारी बात सुन सकूं, और मेरी सारी कोशिश ही यही है कि एक दिन ऐसा आए कि मैं तुम्हारी बात सुन सकूं। तो कहते हैं बहुत बढ़िया, हम कह देते हैं आप सुनिए। मैं कहता हूं बिल्कुल नहीं सुनूंगा। वो समझ ही नहीं पाते हैं बात क्या है। तुम्हारे पास कहने को बहुत कुछ है, पर उसमें क्या जरा सा भी तुम्हारा है? तुम जो कुछ कहते हो ध्यान से देखना, क्या वो उधार का नहीं है? क्या वो सुना सुनाया, दोहराया हुआ और बासी नहीं है? क्या यही तुमने सौ दफे पहले भी नहीं कहा था? और प्रकृति में क्या यही सब कुछ अनंत समय से चक्रित नहीं हो रहा है? तुम कहते हो तुम्हें प्रेम है, अपने मोह और आकर्षण को तुम प्रेम का नाम देते हो। वाकई तुम्हें हुआ है, वाकई तुम्हारा है। मैं तुम्हें कसौटी दिए दे रहा हूं, जो कुछ भी तुम्हारा होगा वो पूर्णतया नया होगा। ये तो छोड़ ही दो कि वो किसी और के जीवन में पहले घटित हो चुका होगा, वो तुम्हारे भी जीवन में पहले कभी नहीं घटा होगा, वो ऐसा नया होगा। और तुम्हारे पास ऐसा कुछ भी नहीं है जो ऐसा नया हो। तुम अपने किस्से कहानियां भी लेकर के आते हो, और अक्सर जो तुम्हारे पास तुम्हारी कहानियां होती हैं तुम उनसे बड़े जुड़े हुए होते हो। वो तुम्हारे लिए हर्ष का विषय होती हैं या उनसे तुम्हारे आंसू जुड़े होते हैं, और तुम मेरे पास आते हो और तुम्हारी उम्मीद ये रहती है कि तुम ये सब सुनाओगे तो सर बड़े ध्यान से सुनेंगे, सर सहानुभूति देंगे। और देखा है मैंने कि कैसे तुम जरा आहत हो जाते हो कि हम कह रहे हैं और सर पे कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा। चलिए भावुक मत होइए, थोड़ी संवेदनशीलता तो दिखा दीजिए। मैं इतने घोर कष्ट से गुजर रही हूं, रो रोकर अपनी कहानी बयान कर रही हूं, और ये बैठे हुए हैं और ये नींद सी आ रही है, जम्हाइयां ले रहे हैं। मैं अपना ग्रंथ खोल करके बैठी थी, अपने टूटे दिल के टुकड़े दिखा रही थी, और ये व्हाट्सएप करने में लग गए। मैं इतना ही निवेदन करूंगा कि तुम्हारी कहानी मैं सौ दफा पहले सुन चुका हूं, कभी तुम्हारे मुंह से, कभी किसी और के मुंह से। मैं क्या सुनूं एक बार और, नया क्या है? और ये कहानी तुम्हारी कहां है? तुम्हारी पूरी कहानी को एक वाक्य में निपटाया जा सकता है। प्रकृति में तीन गुण होते हैं, सत, रज, तम, खत्म। इन तीन के आगे तुम्हारी कहानी में कुछ है? कभी तुम अज्ञान में हो तम, कभी तुम उठ के दौड़ लगा रहे हो कुछ हासिल करने के लिए रज, और कभी तुम्हें लगता है कि तुम्हें बहुत समझ में आ गया सत, तुम्हारी पूरी कहानी खत्म। और अगर इतना भी आलस, इतने में भी आलस आता हो तो तुम्हारी पूरी कहानी को एक शब्द में भी निपटाया जा सकता है, माया। अब क्यों आगे बढ़ाते हो? Cut the long story short. अपना भी समय बचाओ, मेरा भी। पास आके बस इतना ही कह दो, माया। तुमने कह दिया, हमने सुन लिया, बात खत्म हो गई। विस्तार में क्या जाना, क्या समय लगाना। ये किस्सा बड़ा पुराना है, उतना ही पुराना जैसे कि बार बार मंच पे रामलीला दोहराई जा रही हो। वही कहानी, वही पात्र। हाँ, समय बदलता रहता है।
तो मंच पर प्रकाश हो सकता है अब सीएफएल से होता हो, उससे कहानी तो ताजी नहीं हो गई ना। जब हमारे पास हमारा कुछ नहीं होगा तो हमारे जीवन में सिर्फ वही सब घटेगा जो सैकड़ों और हजारों सालों से सबके जीवन में घटा है, और वो बहुत बासी, उबाऊ और थकाने वाला होगा। कबीर हमें उसी से बचने के लिए कह रहे हैं, उधार का जीवन मत जियो। अगर तुम्हारा जीवन सिर्फ अतीत की श्रृंखला में एक और कड़ी है तो तुम अजन्मे ही रह गए, तुमने जन्म ही नहीं लिया। जन्म लेने का अर्थ ही है नए का पैदा होना। प्रतिक्षण जो तुम कर रहे हो, अगर उसका निर्धारक सिर्फ अतीत है और समाज है, तो अतीत और समाज हैं, तुम हो ही नहीं। तुम होते तो तुम्हारी करनी भी दिखाई देती ना। अतीत की करनी दिखाई देती है, समाज की करनी भी दिखाई देती है, तुम्हारी करनी तो कुछ दिखाई नहीं देती, तो तुम फिर हो ही नहीं। बात सीधी। अपने रूप को देखो, सर से लेके पांव तक देखो, एक एक कोशिका पर तुम्हें समाज की छाप दिखाई देगी। तुम अपने चेहरे के भाव को देखो, एक एक भाव पर दूसरों की मुहर दिखाई देगी। तुम अपने विचारों को पढ़ो, एक एक विचार पर लिखा होगा उधार का, आयातित, मांगा हुआ, नकली। तो फिर तुम हो कहां? दूसरों से मांगकर और अतीत से मांगकर कुछ चीजें इकट्ठा कर दी गई हैं, और वो भी दूसरों ने ही करी हैं, उनके संकलन को तुम मैं का नाम देते हो। ये तो बड़ा झूठा मैं है।
तुम हो ही नहीं। उधार की चीजों को इकट्ठा कर देने का नाम आत्मा नहीं हो सकता। तुम्हारा आत्म है ही नहीं। मैं आप सबको आमंत्रित कर रहा हूं, अपने जीवन को देखें और बताएं कि उसमें क्या ऐसा कुछ भी है जो बाहर से नहीं आया, जो मांगा हुआ नहीं है, जो आपकी अपनी निजता की प्राप्ति है। क्या कुछ भी ऐसा है जिसको आप कह सकें नया, नवीन, नूतन, मौलिक, निजी? क्या कुछ भी ऐसा है आपके जीवन में? क्या कभी कुछ भी ऐसा घटित हुआ जो बस आपके साथ हुआ? क्या ऐसा घटित हुआ मैं नहीं पूछ रहा हूं, क्योंकि आप बता नहीं सकते। यदि वो आप ही के साथ हुआ और घटना मौलिक थी तो उसको बताया भी नहीं जा सकता। कैसे बताओगे? दूसरे को उसका कुछ अनुभव ही नहीं हो सकता तो बताओगे कैसे? बात बताने की नहीं है, बात जीने की है। इसमें आ रही है? शरीर की पहली दो कोशिकाएं हमें बाहर से मिली और उनके मिलन में न हमारी सहमति थी न हमारी सहभागिता। जिसको मैं मैं करे फिरते हो, जिस शरीर को अपनी पहचान बनाए हुए हो, उसकी तो शुरुआत ही तुम्हारी मर्जी से नहीं हुई। साधारण सा सवाल है जो मैं बार बार पूछता हूं, कोई है यहां पर जिसके मां-बाप उससे अनुमति लेने आए हों कि बेटा अब हम तुझे पैदा करेंगे? तुम्हारी तो शुरुआत ही बाहरी है। और तदोपरांत तुम जो खा रहे हो, पी रहे हो, सांस ले रहे हो, सूरज से ऊर्जा ले रहे हो, अन्न, जल, वायु सब बाहरी ही है ना। तो शरीर तो पूरा बाहरी हुआ, मांगा हुआ हुआ।
इस शरीर के छोटे से छोटे अंश पर भी तुम्हारा दावा झूठा है। तुम्हारा शरीर तो है नहीं ये किसी भी स्थिति में। हाँ, तुम दावा कुछ भी करते रहो, मैं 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 कहते रहो, मैं कहने से मैं का जन्म नहीं हो जाता। शरीर बाहरी हुआ और मन में जो कुछ भरा हुआ है वो पूरी सामग्री भी उधार की है, और इन दो के अलावा हम किसी को जानते नहीं। जब कबीर तुमसे कहते हैं कि जो मांगे हुए के साथ जिए वो निकृष्ट है, तो कबीर तुमसे कह रहे हैं कि निकृष्ट ही हो तुम, क्योंकि तुमने अपने आप को शरीर और मन के अतिरिक्त कुछ जाना नहीं है। लेकिन कबीर क्या क्रूर हैं? क्या कबीर का इरादा बस हमें चोट पहुंचाने का है? क्या कबीर इतना कह करके हमें छोड़ देना चाहते हैं कि तुम निकृष्ट हो? क्योंकि कबीर के कहे का निष्कर्ष तो सीधा यही निकलता है कि हम गिरे हुए हैं। कबीर ने कहा जो मांगे हुए के साथ जिए वो गिरा हुआ है, हम तो मांगे हुए के साथ ही जी रहे हैं। आपसे कोई पूछे तुम कौन, तो तुम तुरंत सीधे अपने शरीर की ओर इशारा करते हो, और तुम्हारा तुम्हारे विचारों से भी बड़ा तादात्म्य है। और इन दोनों का ही बाहरी होना पक्का है। तो क्या कबीर ने यह कह दिया कि हम सब निकृष्ट हैं, गर्हित हैं? हां, कबीर ने यह कह दिया। और यह कह करके कबीर हमें इन दोनों के पार किसी तीसरी जगह ले जाना जा रहे हैं। कौन सी वो तीसरी जगह है जहां कबीर हमें ले जाना चाह रहे हैं? जरा समझना होगा। मन है और शरीर है। शरीर सदा बाहरी रहेगा। जो बाहरी है वही शरीर है, जो बाहरी है सो ही शरीर है।
वेदांत आपसे कहता है कि अपने आप को इन पंच कोशों के रूप में जरा जानो। उसमें जो सबसे बाहरी कोश है वो अन्नमय, उसके पीछे प्राणमय। जो कोश जितना बाहरी है उतना उसका संबंध शरीर से है। तो अन्न खाते हो, वही शरीर बनता है। और इतना ही मत समझ लेना कि तुम्हारा शरीर अन्नमय कोश पर जाकर थम जाता है। शरीर और भी बाहरी है, अन्नमय कोश से आगे है जगत, संसार। वो भी तुम्हारे शरीर का ही हिस्सा है, शरीर का ही एक्सटेंशन है। जो कुछ जितना बाहरी है तुमसे वो उतना ज्यादा शरीर है। बाहरी को ही शरीर जानना। तो शरीर वो जो बाहरी है और बाहरी ही रहेगा, उसमें कभी कोई आंतरिकता नहीं हो सकती। कोई स्थिति ऐसी आ ही नहीं सकती कि तुम कहो कि शरीर अब दिया हुआ नहीं रहा, कि शरीर अब मेरा हो गया। शरीर लगातार बाहरी ही रहेगा, उसकी एक एक कोशिका में अतीत बैठा हुआ है, उसका संबंध लगातार संसार से आते हुए प्रभावों से है। यदि आग है बाहर तो उसका असर शरीर पे पड़ेगा। शरीर वो जो लगातार बाहर वाले से प्रभावित होता रहे। आंख है तो देखेगी तो प्रभावित होगी, त्वचा है उसको आग दिखाओगे तो जलेगी। शरीर है ही बाहरी। मन में विकल्प है, वो बाहरी हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। एक मन तो वो है जिसे हम जानते हैं जैसा हमारा है, जो लगातार बाहरी प्रभावों से और विचारों से और परंपराओं से घिरा रहता है। ये मन पूर्णतया बाहरी है। मन दूसरा भी हो सकता है, ऐसा साफ, ऐसा निर्मल कि जैसे धुला हुआ निरंजन। मन जब ऐसा हो जाता है तो वो एक तीसरे नाम से कहलाता है, वो नाम है आत्मा। आत्मा कभी बाहरी नहीं होती, वो सदैव आंतरिक है और मुक्त है।
इन तीन को गौर से समझिए। शरीर बाहर से आया था, बाहर को ही चला जाएगा, पूरा बाहरी है और पूरा गुलाम है। मन बाहरी भी हो सकता है और आपका भी हो सकता है, वहां विकल्प उपलब्ध है। मन गहरे से गहरी गुलामी भी हो सकता है और बड़ी से बड़ी मुक्ति भी हो सकता है, वहां दोनों संभावनाएं हैं। और आत्मा वो बाहरी हो ही नहीं सकती। शरीर सिर्फ बाहरी होगा, मन बाहरी भी हो सकता है और आपका भी हो सकता है, और आत्मा सिर्फ आपकी है और वो पूर्णतया मुक्त है हर प्रकार के प्रभाव से और गुलामी से। तो जब कबीर तुमसे कह रहे हैं कि जो शरीर में जिए और जो मन से जुड़ के जिए वो निकृष्ट है, तो कबीर तुम्हें आमंत्रित कर रहे हैं शरीर और मन से पार आत्मा की ओर जाने के लिए। कबीर को तुमसे घृणा नहीं, कबीर की इसमें कोई उत्सुकता नहीं कि वो तुमसे कह दें कि देखो तुम तो बासी और नकली जीवन जी रहे हो। जब कबीर तुमसे कहते हैं कि दो नकली हैं, शरीर और मन, तो वास्तव में वो तीसरे की ओर इशारा कर रहे हैं कि छोड़ो ना नकली को, असली की ओर जाओ। क्यों नकली से जुड़े बैठे हो? पर तीसरे का उन्होंने नाम नहीं लिया, उन्होंने तो बस इतना ही कह दिया कि मांगे हुए के साथ न जियो। ऐसे ही होते हैं संतों के वचन। जब कबीर कहते हैं तो किसी ऐसे से कहते हैं जो कबीर को समझ सके। चाहे यदि कबीर तो बात को और खोलकर भी लिख दें, पर वो भली भांति जानते हैं कि जिससे समझना होगा वो इशारे में समझ लेगा, और जो इशारे में समझ नहीं रहा है उसे यदि खोल कर भी बता दिया तो वो अर्थ का अनर्थ ही करेगा। इसीलिए मानवता के इतिहास में जो ऊंची से ऊंची और सूक्ष्म से सूक्ष्म बातें कही गई हैं वो सूत्रों के माध्यम से कही गई हैं। सूत्र का अर्थ ही यही होता है कि सिर्फ जो अधिकारी हो वो इनका अर्थ कर ले, वो इनको खोल ले, और जो अधिकारी ना हो वो इन पर चेष्टा भी ना कर पाए।
बंदर के हाथ में तलवार देना प्रेम तो नहीं हो सकता। कबीर का ये श्लोक चुनौती है, आमंत्रण है कि हम देखें कि हमारे जीवन में वास्तव में मौलिकता कितनी है। कबीर असली शुभचिंतक हैं हमारे। वो जानते हैं कि तुम्हारे जीवन में मौलिकता जितनी कम होगी उतना ज्यादा भय होगा और उतना ज्यादा दुख होगा। आत्मा न भयभीत होती है न दुखी होती है। दुखी होता है मन, डरा रहता है मन, और मन के सारे दुख और डर की वस्तु होता है शरीर। तुम गौर करके देख लेना कि मन जब भी डरा है उस डर के विषय में शरीर मौजूद है या नहीं। कहीं ना कहीं उसमें शरीर जरूर मौजूद होगा, कहीं ना कहीं उसमें अंततः शारीरिक मृत्यु का डर भी मौजूद होगा। भले ही तुम सीधे सीधे ये ना सोच रहे हो कि मैं मर जाऊंगा, शरीर मर जाएगा, इसलिए मैं डरा हुआ हूं। भले ही बात इतनी दो और दो चार जैसी ना हो, लेकिन हर डर होता मूलतः यही है कि शरीर को कुछ हानि हो जाएगी, इस कारण मन डरा हुआ है। मन और शरीर मिल करके भय का संचार कर रहे हैं। आत्मा अकेली है जहां मुक्ति है और निर्भयता है। संत तुम्हें निर्भयता की ओर ले जाना चाहते हैं, वो एक मौलिक और नया जीवन देना चाहते हैं। दुख और कुछ नहीं है, जो तुम हो नहीं उससे अपने आप को जुड़ा मान लेना, अपने आप को वही सब मान लेना दुख है। गलत जुड़ाव ही दुख है, तादात्म्य ही दुख है। हो तुम कुछ और और माने अपने आप को कुछ और बैठे हो, यही दुख है। कबीर तुम्हें तुम्हारे सारे मानने से मुक्त करना चाहते हैं।
पर चूक मत कर लेना। कबीर ये नहीं कह रहे हैं कि अभी तक अपने आप को जो मानते हो वो मानना गलत है, चलो कुछ और माने। कबीर ये नहीं कह रहे हैं <clears throat> कि आज तक एक बात मानी थी, अब आगे से दूसरी बात मानो। कबीर तुम्हें मांगने के विषय से नहीं, मांगने वाली इकाई से ही मुक्त कर देना चाहते हैं। मन माँगता है। जब मैंने आपसे आज बोलने की शुरुआत करी थी तो मैंने आपसे कहा था कि अगर आप हाथ बढ़ा करके किसी से सौ रुपये मांगते हैं तो संतों का आशय ये नहीं है कि आप उस सौ रुपये से मुक्त हो जाएं। उनका आशय ये है कि आप मांगने वाले हाथ से और उस हाथ को संचालित करने वाली प्रेरणा से मुक्त हो जाएं। हाथ से मुक्ति जरूरी है और प्रेरणा से मुक्ति जरूरी है। हाथ अगर वही है तो कब तक अपने लोभ का संवरण कर पाओगे? हाथ अगर वही है तो लालच उस हाथ को बार बार फैलने पर विवश कर देगा। हम्म? नए की खोज में मत निकल पड़िएगा। आपके कदम बड़े पुराने हैं और आपकी नजर उधार की है। पुराने कदमों और धुंधली नजर के साथ नए की खोज नहीं की जाती। मेरी बात सुन करके जिसके भीतर भी ये भाव उठा हो कि जीवन सार्थक तभी है जब उसको पाया जो वास्तव में अपना है, कि जब तक आत्मा से दूर हैं तब तक जीना व्यर्थ ही है। उनके लिए पहली बात ये, पहली चेतावनी ये कि वो जैसे हैं उसी स्थिति में वो आत्मा की तलाश में न निकल पड़े।
तुम्हारे पास अभी न वो उपकरण है, न वो पात्रता है कि सत्य सहज ही प्रकाशित हो जाए तुम्हारे सामने। तुम तो खोजने निकलोगे आत्मा को तो बाहर ही खोजने निकलोगे, क्योंकि तुम्हारे पांव सदा बाहर की ओर चले हैं और आंखों ने सदा बाहर की ओर देखा है। कोई है ऐसा यहां पर जो अपने कदमों चलकर अपने भीतर प्रवेश कर गया हो? और कोई है यहां पर ऐसा जिसकी आंखें दुनिया को नहीं खुद को देखती हो? ऐसा कोई नहीं है। तो इसीलिए सतर्क कर रहा हूं कि आपके कदम ऐसे नहीं और आपकी नज़रें ऐसी नहीं जो आपको आत्मा की ओर और सत्य की ओर ले जा सकें। तो हड़बड़ी में मत रहिएगा, जल्दी से कोशिश करना मत शुरू कर दीजिएगा। मैं आपको पहला कदम बताए देता हूं, आपके लिए उतना ही काफी रहेगा। कहीं को भागिए मत। मन और शरीर के पीछे जो आत्मा है वो कहीं को भाग करके प्राप्त नहीं होती है। आप इतना ही करिए कि जो आप भागते रहते हैं इस पर गौर कर लीजिए। आपका जीवन और कुछ है नहीं, एक अंधी दौड़ है यहां से वहां। शरीर भी लगातार गति कर रहा है और मन का तो कहना ही क्या, वो तो थमता ही नहीं, उसकी गति तो रुकती ही नहीं। शरीर और मन की गति पर जरा गौर कर लीजिए। मैं किसी नई दिशा में बढ़ने की बात नहीं कर रहा हूं, मैं आपकी गतियों में एक गति और जोड़ देने की बात नहीं कर रहा हूं। मैं कर रहा हूं आपके जीवन की जो हजार लहरें हैं, आप जरा उन्हीं को ध्यान से देख लीजिए।
जैसे जैसे आप उन्हें ध्यान से देखते जाएंगे और जैसे जैसे आपको उनके नकली होने का स्पष्ट एहसास होता जाएगा, वैसे वैसे आत्मा का प्रकाश आपको और दिखने लगेगा। और जितना आपको दिखेगा उतना आपको ये भी दिखता जाएगा कि इसे खोजने की ज़रूरत नहीं थी, बस इसके सामने जो आवरण थे उन्हें हटाने की ज़रूरत थी, और वो आवरण मेरे ही डाले हुए थे, मेरे ही अज्ञान के थे। मैं दोहरा रहा हूं, आज सुबह से आपने जो कुछ किया हो उसे ध्यान से देखें, और आज दिन भर आपका जो कुछ करने का इरादा हो उसे भी ध्यान से देखें। ध्यान में ऐसी ताकत है कि असत्य उसके सामने टिक नहीं पाता। मैं जो कह रहा हूं उस बात पर निवेदन है कि आएं, उससे भागें नहीं। आज सुबह से आपने जो कुछ किया हो उसे ध्यान से देखें, और आज दिन भर आपका करने का जो इरादा हो और आप लगातार करते ही जा रहे हों उस पर भी गौर करें, और आपको दिख जाएगा कि सब नकली, सब बासी, सब उबाऊ। और बात खतरनाक है क्योंकि जो कुछ भी नकली है, बासी और उबाऊ है, वो आपको साथ ही साथ बड़ा घोर कष्ट दे रहा है। भले ही आप माने ना, भले ही आपका अहंकार आपको ये मानने से रोके कि मानना नहीं कि कष्ट में हो, पर आप बड़े गहरे कष्ट में हैं, और वो कष्ट हजार रूपों में आपके जीवन में दिखाई देता है। वो दिखाई देता है प्रतीक्षा के तौर पे, वो दिखाई देता है महत्वाकांक्षा के तौर पे, वो दिखाई देता है आशा उम्मीद के तौर पे, वो दिखाई देता है डर और आशंका के तौर पे, वो दिखाई देता है आकर्षण के तौर पे। ये सब और क्या हैं? ये कष्ट के ही रूप हैं, इन्हें और कुछ मत समझिएगा। भय कष्ट है और आशा कष्ट है, आकर्षण कष्ट है और आशंका कष्ट है, मोह कष्ट है और महत्वाकांक्षा कष्ट है, और ये सब हमारे जीवन में मौजूद हैं। ये कष्ट यदि जीवन में मौजूद हों तो साफ-साफ समझ लीजिए कि आपका जीवन उधार का है। जो आपका अपना है वो कष्टपूर्ण नहीं हो सकता, क्योंकि जो आपका अपना है वो आपका स्वभाव है, और आपका स्वभाव आनंद है, कष्ट नहीं।
जीवन कष्टों से भरा हुआ है, जबकि स्वभाव आनंद है। हमने क्या कर लिया है अपने साथ? जीवन में दुख ही दुख है और गुलामी ही गुलामी है और आनंद है हमारा प्रेम। हमने क्या कर लिया है अपने साथ? और जो कर लिया है आज भी वही करने का इरादा है। हमसे बड़ा हमारा दुश्मन कौन? उधार की जिंदगी आज तक जी है और आज भी उसी उधारी को हम पुख्ता करेंगे। हमसे बड़ा हमारा दुश्मन कौन? पर मेरे कहने भर से लाभ नहीं होगा जब तक आप इस बात को साफ-साफ नहीं देखेंगे कि कितने नकली हैं आप, तब तक आपको नकली से छुटकारा नहीं मिलेगा। कितने कबीर आए, कितनी दफा उन्होंने कहा, पर जिन्हें नहीं सुनना था उन्होंने नहीं ही सुना। आज की सुबह मैं भी आपसे निवेदन कर रहा हूं, आप सुन सकते हो तो सुने। नकली से बचो, इसलिए नहीं कि असली कोई आदर्श है, इसलिए क्योंकि नकली में कष्ट है और वो कष्ट तुम्हें ही भुगतना है और भुगत रहे हो। अपने ऊपर जरा करुणा करो। क्यों अपने आप को इस त्रासदी में रखे हुए हो? तुम अपनी भूलों से ही तो ग्रस्त हो, तुम अपने आप से ही तो त्रस्त हो। जरा रहम करो अपने आप पे। क्यों वही पुरानी कहानी और आगे बढ़ा रहे हो? और मूर्खता की हद हो जाती है जब तुम तर्क ये देते हो कि हम ये काम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि सभी यही कर रहे हैं। जो सभी कर रहे हैं वो तो पक्का ही उधार का हुआ ना कि हम कुछ कर ही इसीलिए रहे हैं क्योंकि सभी कर रहे हैं। अगर सभी कर रहे हैं तब तो और पक्का हो गया कि तुम्हें उससे बचना चाहिए। लेकिन तुम उल्टा तर्क देते हो, तुम कहते हो हम ऐसा करेंगे क्योंकि सभी ऐसा करते हैं, तो सभी तो दुख में भी हैं। बुद्ध का पहला आर्य सत्य था जीवन दुख है, संसार दुख है, संसार का तो नाम ही दुख है, और तुम अपना जीवन ठीक वैसे जीना चाहते हो जैसे संसार जी रहा है। तुम तर्क ही यही देते हो कि सब संसार में यही करते हैं तो हमें भी करना पड़ेगा, और पागल की तरह बिल्कुल भूल जाते हो कि सब संसार में ये कर रहे हैं तो उनका हश्र भी तो देखो, अंजाम भी तो देखो। इतने अनाड़ी तो नहीं हो तुम कि तुम्हें उनका अंजाम पता नहीं है। और अंजाम से मेरा अर्थ कोई ऐसी चीज नहीं जो भविष्य में मिले। अगर संसार से उधार ले रहे हो ये सोच सोच के कि संसार बड़ा सुखी है तो चलो सुख का उधार ले लें हम, तो किसको धोखा दे रहे हो? किसी को नहीं, अपने आप को ही। आत्म प्रवंचना है। संसार मात्र दुख है। जो हंसते हुए चेहरे तुम्हें दिखाई पड़ते हैं, जिनकी नकल तुम उतारना चाहते हो, जिनसे नकली सुख तुम ले लेना चाहते हो, उन हंसते हुए चेहरों के पीछे लगातार रोती हुई आंखें हैं। और ये तुम जानते हो। रोती हुई आंखें ना होती तो तुम्हें इतना हंसना क्यों पड़ता? जीसस महावीर के बारे में उल्लेख है कि वो हंसते ही नहीं थे। क्यों? क्या वो दुखी थे? नहीं, इसलिए क्योंकि उनके जीवन में अब रोने का कोई कारण नहीं बचा था। पर तुम्हें बड़ा अच्छा लगता है कि दुनिया वाले हंस रहे हैं, चलो इन्हीं के जैसे काम हम भी करते हैं, हमें भी हंसने को मिलेगा। जो हंस रहा है उसका कष्ट, उसका संताप जानते भी हो? उसका कष्ट और संताप ही तो उसको हंसा रहा है। ये हंसने का मुखौटा उसे पहनना ही इसीलिए पड़ा है क्योंकि वो अति दुखी है। तुम्हारे सामने हंस रहा है, अकेले में रोएगा, और तुम उनकी नकल उतारते हो। तुम उन्हीं के जीवन को अपना आदर्श बना लेना चाहते हो। तुम कहते हो दुनिया। जब कहो दुनिया तो याद करो दुख। दुनिया दुख, दुनिया दुख। मूर्खतापूर्ण तर्क मत दो कि दुनिया ऐसी चलती है तो हमें भी ऐसा ही चलना है। यह तर्क दुख का तर्क है। दुश्मन मत बनो अपने। दुनिया दुख दुश्मन। जो दुनिया के पीछे चल रहा है वो दुख के पीछे चल रहा है और इस कारण वो अपना दुश्मन है। दुनिया दुख दुश्मन। और ऐसा नहीं कि दुख से तुम्हें कोई दिक्कत नहीं है, दुख से दिक्कत तुम्हें पूरी है, होनी ही चाहिए। दुख स्वभाव नहीं है तुम्हारा तो दिक्कत होगी ही। दुख से दिक्कत तुम्हें पूरी है, लेकिन मूर्खता ऐसी सघन है कि दुख से बचने के प्रयास में और ज्यादा दुख की ही ओर भागते हो। कबीर समझाना चाह रहे हैं, मत करो ये मूर्खता। पर कहते हैं ना कबीर, जुगन जुगन समझावत हारा, कहा न मानत कोई रे। कबीर तो आते ही रहे हैं, पर तुम बड़े पक्के हो। वो जुगों जुगों से समझा रहे हैं, तुम्हें समझ में नहीं आता। तुमने युगों से वही किया है और आज भी और कल भी तुम्हारा वही करने का इरादा है।